गाइज आज के इस वीडियो सीरीज़ में हम बात करने वाले data entry job interview के कुछ क्वेश्चंस के बेसिक्स के बारे में कि यहाँ पे जॉब के लिए कौन-कौन से ऐसे बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिर कौन सा ऐसा एरिया है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस कवर हो जाते हैं। क्योंकि हमने देखा है कि जब भी आ, कोई data entry के interview का प्रिपरेशंस करता है तो उनको मेजर किन टॉपिक्स पे फोकस करना इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेसिक जो चीज़ है वो आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है कि data entry का जो बेसिक फंडामेंटल है ना वो आपको पता होना बहुत ज़रूरी है कि एग्जैक्टली data क्या होता है, data entry क्या होता है, एनालिसिस क्या होता है, मार्केट सर्वे क्या होता है। तो कुछ बेसिक फंडामेंटल है। आ, मेरे पुराने वीडियोस देख लीजिए जहाँ पे मैंने आ, पूरा डिस्क्राइब करके रखा है कि what is exact meaning about data entry. तो आज हम बेसिक टॉपिक्स कवर करेंगे कि किन टॉपिक्स पे आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपको पहले स्ट्रक्चर समझना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे एरिया कवर्ड यानी कहाँ कहाँ पे data entry लगता है गाइस, तो data entry हर जगह पे। यहाँ पे मार्केट सर्वे का अगर हम बात करें तो data entry है, रिपोर्ट एनालिसिस की बात करेंगे तो data entry है, बैंक का डॉक्यूमेंटेशन data entry है, कंपनी का डॉक्यूमेंटेशन जिसमें हम फाइनेंस, एचआर, आईटी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स है उनका भी data entry है। कोई भी इंस्टीट्यूट हो उसका अगर डॉक्यूमेंटेशन करना हो तो वहाँ पे data entry का काम लगता है गाइस। तो बेसिक जो आ, कवर है वो data entry आ, बहुत एरिया में। यहाँ पे आपको एग्जांपल के लिए हम बताते हैं गाइस कि किसी बैंक में या फिर किसी इंस्टीट्यूट या एमएनसी कंपनी में अगर आ, कोई डॉक्यूमेंटेशंस करना हो तो वहाँ पे प्रॉपरली एक data entry का डिपार्टमेंट होता है जो सारी चीज़ें वहाँ पे फुलफिल करता है। यानी एम्प्लॉयज़ कितने हैं, कौन से एम्प्लॉयज़ किस जगह से, इस जो डेटा आइसोलेशंस का काम होता है ना, सारा डेटा सही तरीके से मैनेज करने का काम है data entry का काम वहाँ के लोग करते हैं। तो अभी ये जो टाइप्स है ये कैसे कवर होता है गाइस, तो यहाँ पे दो तीन है। यहाँ पे ऑफिस जॉब है, Work-from-Home है, या फिर आप इंडिविजुअल भी कर सकते हो। तो ऑफिस जॉब में आपको आपके ऑफिस में जितने भी टास्क है वो वहाँ पे असाइन किए जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर एचआर के डिपार्टमेंट में 100 लोग ज्वाइन हो रहे हैं एक साल में, तो 100 लोगों का डेटा मैनेज करने का काम किसी अदर कंपनी को या फिर उसी कंपनी में किसी अदर डिपार्टमेंट को मिलता है जो प्रॉपरली data entry का काम करता है। तो वहाँ पे भी ये चीज़ें देखी जाती है। <clears throat> तो आपको एरिया या फिर वर्क पता होना बहुत ज़रूरी है, आप किस डिपार्टमेंट या किस फील्ड में किस लोकेशंस पे ज्वाइन हो रहे हो। मैंने ऑलरेडी कहा है कि एरिया कवर्ड का मतलब यही होता है कि कहाँ कहाँ पे data entry लगता है और टाइप्स ऑफ वर्क में आप data entry के क्या-क्या काम कर सकते हो। जैसे मैंने कहा कि बैंक में data entry लगता है तो बैंक में भी बहुत अलग-अलग टाइप के क्लर्क है, पीओ है, तो बहुत अलग-अलग टाइप के data entry के काम करने वाले भी लोग जो वहाँ पे होते हैं। टाइपिंग स्पीड की बात करेंगे गाइस, तो data entry में यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बेसिकली इसको डब्ल्यू पी एम से डिनोट किया जाता है, यानी वर्ड पर मिनट कितना आप टाइप कर सकते हो, इसको डब्ल्यू पी एम कहा जाता है। तो मैक्स टाइपिंग स्पीड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसके साथ ही डेटा एक्यूरेसी भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने ऑलरेडी आपको बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके दी पिछले वीडियो में कि data entry में कौन-कौन सी चीज़ें जो मैंडेटरी सेक्शंस में आती है, जिसमें से हमने बात की थी डेटा एक्यूरेसी के बारे में और डेटा एफिशिएंसी, यानी आप अगर एक पेज अगर सोच लीजिए आप दो या तीन मिनट में टाइप करते हो एक पेज का डेटा, तो उसमें से कितना डेटा आप एक्यूरेट टाइप करते हो। 90 टू 95 परसेंट एक्यूरेसी होना बहुत मैंडेटरी है, क्योंकि ये आ, कोई कोई इंस्टीट्यूट ऐसा है ना यहाँ पे 99 परसेंट एक्यूरेसी होना बहुत ही मैंडेटरी है। अगर आप बैंक सेक्शंस में वर्ड या फिर नंबर्स डिलीट गलत डालोगे ना तो डेफिनेटली उनको पेमेंट ज़्यादा मिलेगा या कम मिलेगा, तो ये बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करने वाली चीज़ है। सो आपको इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है data entry में कि आपकी जो वर्किंग एफिशिएंसी है वो डब्ल्यू पी एम यानी जो टाइपिंग स्पीड है और वहाँ पे एक्यूरेसी है उसको मैच करनी बहुत ज़रूरी है। सो इन चीज़ों को फोकस कीजिए, जितनी भी बातें मैंने अभी तक आपको बताई है डेफिनेटली इसका डायरेक्टली कनेक्शन से data entry के interview के क्वेश्चंस में आपको इसी के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस, लगभग 60 टू 70 परसेंट क्वेश्चंस इसके ऊपर ही पूछे जाएंगे। सो interview क्रैक करने का चांसेस बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ सकते हैं।